हेलो फ्रींट्स विल्कम बैक टो माई चैनल मैं संध्या और आप देखरों संध्या सीलाई डिजाइन फ्रींट्स आज की इस वीडियो में हम लोग आस्तीन की डिजाइन बनाने वाले हैं आससी हम लोगों अभी धम नेल में देखा स्यम वई ही पैटर्न हम लोग चैनल का निकाल लेना है और करूं यानि जहां तक हम निए पैटर्ण को चोड़के अपनी नंप लिये ठीक है इस तरह से न्पने के बाद जितनी लंबाई हमारी ब्लाऊस की निख लेंगे टो इस तरह से यह मैंने पेपर पेस्टिंग ले लिया और इतना लेने के बाद इसको हम Kubdival Pakलेंगे। तो goshowwwww करने के बाद अब इसकी नाप लेंगे तो जैसे कि हमको आस्तिन कि को जितना भी बड़ा बनाना है डिजशाइन उस विस्ही साथ से लेंगे तो यहां पर ज्यादा बड़ी नहीं बनाना वे हम लोग लेंगे सवाएक इंच ठीक है उस तरह से हर जगा से हम सवाएक इंच पर मार्क करेंगे और यही सतक यही समय लाइन करणे के पूरेलए टरह स उब्रावर दो आम Dude है यह में चाल शुलते हैं क्किनल जबयाद और सब्रक्राइग करने के बाद करने सब्सक्राइब के त् họ numbers बना शुटा व दोर भी माइज सब ठमड़ा baik यृ जोड़ लिन इस थाए डिया सब्सक्राइब हमको नीचे की साइड भी छोड़ना है उतना छोड़ने के बाद अब हम तीनों ही बॉक्स बिलकुल बराबर शी मिलाके लगाएंगे इस तरह से मार्ग करेंगे और नीचे साइड भी उतना ही लेंगे जितना हमने दोनों लिया इस तरह से मार्ग कर देंगे तो यह मैंने तीन 3 इंच पर लिए है तिन ओबाक्स हमने 3 इंच पर बनाया हो इस तरह से यह देखिए अब हम 3 इंच के बिल्कुल हाव से बिल्कुल सेंटर से तो j 1,1.5 जाएगा 3 इंच का सेंटर कितना होगा हाफ इंच यानि के डेड़ इंच होगा ना तीन का आधा करेंगे तो डेड़ इंच हुआ और अब हम इस तरह से बिल्कुल बराबर से मार्ग करेंगे ये जो हमने box बनाये हैं उन्हीं के बराबर से इस तरह से mark करना है mark करने के बाद इस तरह से आप पड़री ले लीजेगा और इसमें save दे दीजेगा अपने design का इस तरह से हमको save देना है तो अगर यहां पे आप गोलाई वाली save भी देना चाहो तो वो भी बहुत ही सुन्दर आती है बनने के बाद लेकिन यह भी अच्छी लगती है मैं यहां पे इस तरह से बना रही हूँ इस तरह से हमको तीनो box में यही design pattern तयार कर लेना है इस तरह से यह pattern तयार करने के बाद अब हम क्या करेंगे यह जो हमने mark किया था अंदर का जो हमारा design है जितने में तयार होके निकलेगा उस तरह से हमको 20 से cut कर देना है तीनों ही अलग कर देने हैं cut करके यह हमने cut कर दिया इस तरह से यह हमारा pattern होगा इसकी बाद friends अब हम लोग अस्तर का कपड़ा लेंगे तो जितना हमारा paper pasting है उससे हम हर जगा से half inch बढ़ा लेंगे कपड़े को ठीक है बढ़ा लेने के बाद अब हम अपने paper pasting को इस तरह से दोनों को मिला के रखेंगे और मिला के रखने के बाद इस तरह से हम इसमें शिलाई चला लेंगे यह मेरा paper pasting है press करने वाला यानि कि press करने से चिपक जाता है लेकिन इस टाइम पे मेरे यहां light नहीं है तो इसलिए मैंने इसको इस तरह से जुगार से बना लिया है अब हम इसको side side से इस तरह से सिलाई चला देंगे जिससे कि हमारा paper pasting इधर उधर भगे नहीं इस तरह से हमने शिलाई चला ली ठीक है अब यह सिलाई चलाने के बाद क्या करेंगे यह जो हमारा कपड़ा है ना इसको इस तरह से fold कर देंगे और फोल्ड करने के बाद इस तरह से चारो तरफ से फोल्ड करके शिलाई चला लेंगे यह हमने इसको फोल्ड कर लिया है फोल्ड करने के बाद अब हम इसके बिल्कुल सेंटर पर माग कर लेंगे निशान लगा लेंगे इस तरह से सेंटर पर निशान लगाने के बाद इसमें तो हमने लगा के रखा था आस्तीन में इस तरह से अब हम क्या करेंगे इनको दोनों को इसी तरह से मिलाएंगे तो दोनों को सेंटर हमको बिल्कुल आने चाहिए अब ये जोडने में हमको बहुत ही ध्यान रखना है बिल्कुल फनीशिंग के साथ में जोडना है वरना फिर हमारे आस्तीन की डिजाइन आगे पीछे हो जाएगे इस तरह से हमने सिलाई चला ले तो फ्रींड्स ये सिलाई चलाने के बाद अब हम लोगों ने जो डिजाइन बनाई है उसी डिजाइन पे इस तरह से सिलाई चला लेंगे तो हमको बिल्कुल बक्रम जो हमारा लगा हुआ है बक्रम पे नहीं चलना चाहिए बिल्कुल बक्रम के साइट से सिलाई चलना चाहिए इस तरह से ये मैंने शिलाई complete कर ली है अब इसको क्या करेंगे इसको fold करेंगे इस तरह से fold करने के बाद इस design वाले pattern को हम हलका सा cut तो तीनों ही पैटर्न में हम इसमें कट लगा लेंगे, पूरा कट नहीं करेंगे, अब हम इसको इस तरह से ओपन कर लेंगे, ओपन करने के बाद अब हम इसको बराबर से कट कर देंगे, इस तरह से अब हम दोनों तीनों इस तरह से बना लेंगे, यह हमने कट कर लिया है, कट इसको बिल्कुल फोल्ड कर देंगे उल्टे साइट पलेट लेंगे तो इस तरह से यह फोल्ड कर दिया तो है कि तो आप कोई भी पतली चीत से इसको अच्छे से को लिएगा इस तरह से fund करने के बाद अब उपर से फिर एक बार शिलाई चला देंगे फनीशिंग लाने के लिए तो ये हमको बिल्कुल बराबर से शिलाई चलानी है इस तरह से ये मैंने शिलाई चला ली है कंप्लीट कर लिया है इसके बाद यहां पर हम लोग बटन लगाएंगे तो इस तरह से ये मैंने फैबरिक की ही बटन बना अगर आप लोगों को सीखना है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताना मैं आप लोगों को इसका वीडियो भी लेके आ जाओंगी इस तरह से यह हमने कंप्लीट किया अब हम लोग इसके बाटम का निशान लगाएंगे तो जितनी भी नाप है आपका गुलाई का उस तरह से हा के हैं यहांपर explor सीतरी तरिक रफेका यह के यह लिए यह हम दोनों आस्तिन करे लिए यह मैंने कंप्लीट कर लीए है आप लोगों को पसंद आया होगा दो शरूर डिना झाल